सो, मेरे भाई लोग एंड स्ट्रोम फैमिली मेंबर्स आप सभी को many many happy new year Storm Brothers के तरफ से। गाइज आज मैं आपको ऐसा पांच ट्रिक बताऊंगा जिसको आप फॉलो करके lone wolf रैंक मोड में इजीली हीरोइक जा सकते हो और आप सभी मैच इजीली बुया भी निकाल सकते हो। अगर आपको मजाक लग रहा है देन ये पांच ट्रिक को यूज करके देखो, मीन्स फॉलो करके देखो, और अगर आप सीरियस हो देन वीडियो को फुल एंड तक देखो, तभी आपको मजा आएगा। तो नमस्ते, सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, मैं हूं कवाई शेख वाई, स्वागत करता हूं एक और न्यू वीडियो में। अगर आपको इसी टाइप का tips and tricks वीडियो चाहिए देन आपको एक काम करना पड़ेगा, storm brothers चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साइड में जो बेल आइकन उसे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लो गाइस। 500 के सब्सक्राइबर तो कंप्लीट तो नहीं हुआ गाइस, लेकिन अभी भी हम कोशिश कर सकते हैं, तो आप लोग कोशिश करो गाइस 500 सब्सक्राइबर जल्दी से कंप्लीट करवा दो। ओके, नंबर वन ट्रिक है use best character and best pet. Best character means best character combination, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, एक वीडियो भी बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा। लेकिन बेस्ट कैरेक्टर कौन कौन सा है lone wolf के लिए ये तो सुन लो। नंबर वन कैरेक्टर है Wukong और स्काइलर कैरेक्टर। आपको एक्टिव स्किल में स्काइलर या फिर Wukong कैरेक्टर को यूज करना है। And number two Moco character एक पैसिव स्किल कैरेक्टर है। ये दो कैरेक्टर को कंपलसरी यूज करना है, Wukong के साथ मोको कैरेक्टर या फिर स्काइलर के साथ मोको कैरेक्टर को यूज करना है। अभी आप लोगों के मन में एक सवाल होगा कि सेकू भाई क्यों ये दोनों कैरेक्टर बेस्ट है lone wolf के लिए। तो मेरे भाई आप लोग देख सकते हो मैं यहाँ पर शॉटगन ले लिया हूँ M10 और एनिमी मेरे ऊपर रश करने आ गया है और उसको मैं जैसे डैमेज दिया वो भी मुझे डैमेज दे दिया, फिर वो ग्लूअल बना लिया और मैं Wukong में कन्वर्ट होकर उसको इजीली यहाँ पर फिनिश कर दिया, क्योंकि मुझे पता चल गया था कि वो ग्लूअल के अंदर मेडिकिट मार रहा है, क्योंकि मोको का टैग भी उसके ऊपर शो कर रहा था, इसीलिए मैं उसको इजीली स्पॉट कर लिया और उसको फिनिश कर दिया गाइस। आप लोग देख सकते हो सेम सिचुएशन गाइस उसी मैच में सेकेंड राउंड में भी क्रिएट हुआ था, फिर से मैं उसको इजीली मार लिया Wukong एंड मोको के मदद से। No doubt guys Wukong, Moco and Skyler character lone wolf mode के लिए सबसे बेस्ट है। और अगर आपको third and fourth skill slot में अगर आपको Hayato, Maxim, Antonio, Leon character, DB character, अगर आप डुओ lone wolf खेल रहे हो देन जोटा भी अच्छा कैरेक्टर है गाइस, उसको भी यूज कर सकते हो। Then trick number two watch. ये ट्रिक आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको करना क्या है, जैसे ही राउंड स्टार्ट होता है आपको एनिमी और ओपोनेंट को वॉच करना है। अब वॉच करने का ये मतलब नहीं है कि चार पांच राउंड तक वॉच करते रहो, वैसे में तो आप कभी भी जीत नहीं पाओगे। मेरा बोलने का मतलब है कि आपको देखना है कि एनिमी आपके ऊपर डायरेक्ट रश कर रहा है या फिर आपका रश करने का वेट कर रहा है। चलो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं जिसको आप देख के क्लियर हो जाओगे। जैसे ही राउंड स्टार्ट हुआ मेरे पास था डेजर्ट ईगल और मैं अपना एरिया से गाइस बाहर नहीं निकला, लेकिन वो जो एनिमी है वो फुदकते फुदकते मेरे पास आ गया। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर वो जंप करते करते मेरे पास निकल गया और मैं उसको वन टैप मार के खत्म कर दिया। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि थोड़ा सा वेट करो, एनिमी को वॉच करो और आप इजीली एनिमी को खत्म कर सकते हो।
जैसे कि एक और बार आप लोग देख सकते हो एनिमी मेरे ऊपर रस करता और मैं उसको यूएमपी से हेडशॉट मार के खत्म कर दिया। इससे आपको क्या सीखने को मिला कमेंट करके जरूर बताना गाइस। और आपको एक और चीज आपको याद है या नहीं, एक कहानी है खरगोश और कछुए की, उसमें रेस कौन जीतता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना guys. Okay then trick number three, always select rare use weapon. इसका मतलब है आपको ऐसा गन चूज करना है जिसको 70% बंदे कभी भी यूज नहीं करते हैं, जैसे कि स्पास 12 जिसको बहुत रेयर बंदे यूज करते हैं, एंड स्नाइपर में A W M, M eight two B भी बहुत कम बंदे चलाना जानते हैं, मीन्स यूज करना जानते हैं। स्विचिंग का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है, फिर भी डबल स्नाइपर तो चला लेते हैं, लेकिन सिंगल स्नाइपर से स्विचिंग में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है, बार बार रिलोड हो जाता है। तो इसीलिए सिंगल स्नाइपर चलाओ lone wolf मोड में, या फिर स्पास चलाओ, फार्मस भी यूज कर सकते हो, मजा आ जाएगा। हाँ एक और बात है गाइस, आपको ये गन चलाना आना चाहिए। अगर आपको नहीं आता है देन बिल्कुल भी यूज मत करो, वरना आपका पोपट हो जाएगा।
पोपट पे पोपट, पोपट पे पोपट, सब जगह मेरा पोपट और।
ओके, पोपट होना बंद हो जाएगा अगर आप ट्रेनिंग ग्राउंड में रोज प्रैक्टिस करोगे, सभी गन को यूज करोगे, देन आपका बिल्कुल भी पोपट नहीं होगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ मेरे पास पास है और मैं कैसे इजीली एक बंदे को यहाँ पर हेडशॉट मार के फिनिश कर दूंगा। जरूरी नहीं है कि आपको हेडशॉट ही मारना है गाइस। एक और क्लिप मैं आपको दिखाता हूँ जिसमें मैं इजीली बॉडी शॉट भी मार के इस बंदे को खत्म कर दूंगा गाइस। आप लोगों को बॉडी शॉट या फिर हेडशॉट कोई भी शॉट मार के, लेकिन वो मैच आपको कैसे भी करके जीतना है। एक बात गाइस हमेशा याद रखना, बॉडी शॉट मारो या फिर हेडशॉट मारो, जो जीता वही सिकंदर और जो हारा। एक और एग्जांपल मैं आपको ए डब्ल्यू एम के साथ देता हूँ, double sniper means double A W M में चला रहा हूँ। जैसे ही मैं इस कवर के अंदर था और जैसे ही बंदा निकला मैं उसको 160 का एक बॉडी शॉट दे दिया, उसके ऊपर फिर डायरेक्ट रश कर दिया और यहाँ पर उसको बॉडी शॉट देके खत्म कर दिया। अगर आप अच्छा खासा स्नाइपिंग कर लेते हो देन आपको एक एडवांटेजेस मिल जाएगा। बहुत सारे बंदे को स्नाइपिंग करना नहीं आता है, मीन्स स्विचिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, तो आप यहाँ पर एडवांटेज अपना ले सकते हो, इजिली दो राउंड जीत सकते हो guys. Then trick number four, best angle. Guys मैं आपको lone wolf मोड में जो मैप आता है उसमें best out of best angle आपको बताऊंगा। फर्स्ट एंगल है स्नाइपर एंड मार्क्समैन राइफल के लिए। अगर आपका ये वाला मैप आता है देन आपको स्नाइपर लेना है, अगर स्नाइपर अवेलेबल नहीं होगा देन आप मार्क्समैन राइफल भी यूज कर सकते हो। जैसे राउंड स्टार्ट होगा आपको ये बॉक्स के पीछे छुप के एनिमी का हेड में एम लेना है। जैसे कि आप देख सकते हो मैं एनिमी को कैसे हेडशॉट मार रहा हूँ, ठीक वैसे ही गाइस आपको भी ये ट्रिक अप्लाई करना है और एनिमी जैसे ही अपना हेड निकालेगा उसको हेडशॉट मार के फिनिश ऑफ कर देना है। और भी गाइस मेरे पास तीन चार बेस्ट एंगल है, वीडियो थोड़ा बड़ा हो जा रहा है इसीलिए मैं आप लोगों को नहीं बता रहा हूँ, एक ही एंगल बता रहा हूँ। अगर इस वीडियो में अच्छा रिस्पॉन्स आया देन मैं sure next video best angle के ऊपर बनाऊंगा। Okay last and final trick number five, use flash bang and ice grenade.
मैं देखता हूँ गाइस बहुत सारे बंदे ice grenade and flash bang का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हैं lone wolf मोड में। अगर आप आइस ग्रेनेड परफेक्ट प्लेस में थ्रो करते हो देन एनिमी को 80 से 90 का डैमेज गिरता है और मोको का टैग भी शो करता है, जिसे आप इजीली रस करके एनिमी को मार सकते हो। एंड बात करते हैं फ्लैश बैंग भी बहुत ज़्यादा काम आता है। अगर आप एनिमी के ऊपर फ्लैश बैंग फेंकते हो देन एनिमी पूरा अंधा हो जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, मैं यहाँ पर फ्लैश बैंग फेंका और एनिमी के ऊपर एक मोको का टैग भी शो किया और वह पूरा अंधा हो चुका है, उसको कुछ भी नहीं दिख रहा और मैं ईजिली उसको ए से मार दिया गया।
मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ।
सो गाइस ये था पांच ट्रिक्स, आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। और अगर आपको lone wolf based combination video देखना है देन लेफ्ट साइड वीडियो को क्लिक करो। और अभी अभी new full map rank season change हुआ है, उसके ऊपर अगर tips And Tricks चाहिए देन राइट साइड वीडियो को क्लिक करो। सो आज के लिए इतने ही। Once again happy new year guys, see you in the next video.